एडवर्ड एच हिल्टन की लिखी प्रसिद्ध पुस्तक टूरिस्ट गाइड टू लखनऊ के पेज नंबर पचपन पर लिखा है कि Residency का ये फाटक जो निचले मैदानों की तरफ ढालदार सड़क होकर गोमती के सामने खुलता था, वाटर गेट कहलाता था। ये वाटर गेट अठारह सौ सत्तावन के गदर में लखनऊ के पतन का कारण किस प्रकार बना, ये कहानी अपने आप में कम दिलचस्प नहीं है। सन अठारह सौ सत्तावन के गदर में सिर पर कफन बांधकर लड़ने वाले सिपाहियों की तलवारें लखनऊ में जगह जगह कांप रही थीं और कंपनी बहादुर के हाकिमों की नींदें हराम कर रही थीं। जुलाई के महीने में सर हेनरी लॉरेंस को डॉक्टर फेरर के मकान में गोली मार दी गई थी। इस जबरदस्त बगावत में Residency के अंदर घिरे हुए ब्रिटिश अफसरों की जानें सूली पर चढ़ गई थीं, क्योंकि बेलीगारद पर चारों तरफ तिलंगे तैनात थे। कुछ हिंदुस्तानी ईसाई जिनका Residency में आना जाना था और जो अब नहीं आ सकते थे, बाहर की दीवारों पर ये लिख लिख कर लौट गए कि मैं तुम्हारी प्रशंसा के गीत अब न लिख सकूंगा और न गा सकूंगा, क्योंकि मेरे पास अब अफीम बिल्कुल नहीं है। इस चार दीवारी के भीतर की दुनिया ही बदल गई थी, जहां सैकड़ों की तादाद में रहने वाले अंग्रेजों की जान के लाले तो थे ही, टुकड़े टुकड़े को तोड़ा पड़ गया था। उस बेहद सस्ते जमाने में भी चोरी छिपे शहर के बाजारों से लाया गया माल बाबा मोल बिक रहा था। खाने पीने की चीजों के भाव आसमान छू रहे थे। गेहूं का आटा एक रुपए सेर, शक्कर सोलह रुपए सेर, घी दस रुपए सेर, चाय आठ रुपए पाउंड, कॉफी तीन रुपए पाउंड, अचार बीस रुपए बोतल मिल रहा था। एक दर्जन बियर की बोतलें अगर सत्तर रुपए में आती थीं तो एक दर्जन ब्रांडी की बोतलें पौने दो सौ रुपए में आती थीं। तंबाकू की सिर्फ एक पत्ती दो रुपए में मिलती थी, कोई सिगार तीन रुपए से कम नहीं था। चाय की जगह वे लोग नीम की और अमरूद की पत्ती उबाल उबाल कर पी रहे थे। एक साबुन की टिकिया सात रुपए की थी। शहर के लालची और चालाक धोबी बिना साबुन के धोए और बिना कलफ किए हुए कपड़े दीवार फांद कर रात के अंधेरे में चुपके से पहुंचाते थे और दस रुपए दर्जन के हिसाब से धुलाई वसूल करते थे।
अगर कोई फलालैन की एक कमीज खरीदना चाहता था तो वो भी पचपन रुपए की पड़ती थी। Residency में जितने पालतू जानवर थे सब पकाए जा चुके थे और चमन की डालों पर बैठी हुई चिड़ियों की कढ़ी बनाई जाने लगी थी। ऐसी मुसीबतों के ज़माने में कोई रास्ता नहीं सूझ रहा था, इसलिए बार बार कानपुर संदेश भेजे जाते थे। इस काम के लिए उन्हें कुछ हिंदुस्तानियों की मदद लेनी पड़ती थी, जिन्हें रुपए के लालच से गद्दार बनाया जाता था। इस प्रकार की दगाबाजी करने वालों में बोधन सिंह सिपाही, अंगद तिवारी और कन्नौजी लाल मिश्र प्रमुख थे। बोधन सिंह एक खत लेकर बाहर गए थे, मगर वो जवाब ला सकने में कामयाब नहीं हुए। अंगद तिवारी, जो Residency का चिट्ठी रसा था, हर यात्रा पर पांच हजार रुपए नकद पाता था। ये लोग पैदल लुकते छिपते देशवासियों और क्रांतिकारियों की आंखों में धूल झोंकते हुए कानपुर कई दिन में पहुंचते थे और जवाब लाकर अपने आका के हाथ में दिया करते थे। अपने नाम के प्रतिकूल कभी अंगद तिवारी को अपनी अंतिम सफल खत सफरी पर तीन हजार रुपए सालाना आमदनी की जागीर मिल गई थी। इस तरह भेजे जाने वाले पत्रों से अंग्रेजों को अपनी युद्ध योजनाएं बनाने में सफलता मिली, जिसकी वजह से अवध के क्रांतिकारियों की योजनाएं विफल होती रहीं। अंगद तिवारी उनतीस जून को एक पत्र लेकर Residency से कानपुर गया। जनरल हैवलॉक की सेना के quarter master general Fraser Tytler के पत्र को लेकर वापस लौटा। उन्होंने लिखा, आपका 22 तारीख का पत्र हमारे पास आ गया है। हमारी सेना का दो तिहाई भाग नदी के पार है और हमारी आठ तोपें मौके पर लगी हुई हैं। शेष सब अभी तत्काल होगा। मैं कुछ संवाद आपके पास आज रात को या कल भेजूंगा। उन सब लोगों को नष्ट कर देने के लिए जो हमारा विरोध करते हैं, हमारे पास प्रचुर सेना है। नगर में अपनी स्थिति का एक मानचित्र हमें भेजो और उसमें प्रवेश करने या पहुंचने के संबंध में निर्देश भी जो आपको सूझें। पाँच छह दिन में हम मिलेंगे। अगर शत्रु बाहर निकले तो तुम्हें पीछे से उस पर हमला करना चाहिए और फिर हम उसे कुचल देंगे। 25 सितंबर सन अठारह सौ सत्तावन को हैवलॉक और आउट्रम Residency में दाखिल हुए। तब तक यहाँ के इकतीस अफसर और 504 सिपाहियों की जानें जा चुकी थीं। मगर इन दोनों बहादुरों के लखनऊ आ जाने से भी Residency का निस्तार नहीं हुआ और तब आर्मी चीफ कॉलिन कैम्पबेल के साथ आने वाली एक बड़ी कुमुक का इंतजार किया जाने लगा।
नवंबर के महीने में कैम्पबेल कोठी आलमबाग में आकर उतरा। उसके साथ Neill, Greathead, Hudson, Hope Grant और कैप्टन आर जैसे सिपह सालार और बेशुमार फौज थी। मगर सवाल यह था कि Residency का रास्ता साफ नहीं था और ऐसे में कदम बढ़ाना मुश्किल था, क्योंकि लखनऊ के हर हिस्से में क्रांतिकारी फैले हुए थे। आलमबाग कोठी के सिरे पर बने तारघर से जैसे ही खबर बेलीगारद पहुंची, जेम्स आउट्रम ने अपनी कूटनीति से काम लिया। उसने शहर में जन मोर्चे का पूरी तरह पता लगाकर एक प्लान कागज पर बना लिया। नाके से लेकर अमीनाबाद, कैसरबाग, हजरतगंज, गोलागंज, मौलवीगंज और चौक, हर तरफ फौजें और तिरंगे तैनात थे। चूंकि Residency हर तरफ से घिरी हुई थी, इसलिए उसने आलमबाग से शहर के किनारे किनारे दिलकुशा होकर अलग ही अलग आने का एक मार्ग निर्देश तैयार किया, जिसके द्वारा सिकंदरबाग तक कैम्पबेल की कुमुक आ सकती थी। मगर अब प्रश्न ये था कि इस महत्वपूर्ण पत्र और प्लान को पहुंचाए कौन? ऐसे नाजुक मौके पर किसी हिंदुस्तानी नामावर का विश्वास करना अकलमंदी नहीं थी। इसलिए जनरल आउट्रम ने कैवेने नामक एक अंग्रेज को हिंदुस्तानी जामा पहनाकर और मेकअप की मदद लेकर बिल्कुल देसी बना दिया। उसे रेशमी पीला कुर्ता, लाल पगड़ी और चूड़ीदार पैजामा पहनाया गया। मुंह पर मूछें लगाकर लैंप की कालिक से उसका सारा शरीर सांवला कर दिया गया। इस अभूतपूर्व मेकअप में मेजर्स फ्रेडरिक एडवर्ड और एल्फ्रेड क्यूरोज ने आउट्रम की मदद की। मेकअप करके जब कैवेने को नेपियर जैसे सेनाधिकारी के सामने से गुजारा गया तो वो भी एक बार भ्रम में पड़ गया। यही सफलता की कसौटी थी। अब कैवने को Residency में से कैसे निकाला जाए, यह सवाल भी सामने आया। तो आउट्रम साहब को इसी वाटर गेट की याद आई। उन्होंने हल्के धुंधलके में कैवने को कन्नौजी लाल के साथ वाटर गेट के बाहर भेजा। वे दोनों वाटर गेट से निकलकर गोमती नदी तैर कर पार कर गए और फिर पत्थर के पुल से होकर इस पार लौटे। किसी तरह छिपते छिपाते पांच मील का सफर तय करके वाटर गेट के यात्री अपनी मंजिल पर पहुंचे। आलमबाग पहुंचकर कैवेने ने पगड़ी में से खत और नक्शा निकालकर कैम्पबेल साहब को दे दिया। फिर वापसी में वो कैम्पबेल का संदेश लेकर Residency लौट आया।
सुनियोजित मंत्रणा के आधार पर उधर से कॉलिन कैम्पबेल चौदह नवंबर को Residency की तरफ बढ़ा तो अंदर से हैवलॉक और आउट्रम ने हमला कर दिया। इस तरह महीनों से कारागार बने बेलीगारद का उद्धार हुआ। इस घमासान लड़ाई में हिंदुस्तानी सेना कम हथियार, लंबी थकान, आपसी फूट और चंद गद्दारों की साजिश के हाथों तितर बितर होकर रह गई। इसके साथ ही अवध का सूबा पूरी तरह अंग्रेजों के कब्जे में आ गया। इस वाटरगेट से लखनऊ को डुबाने वाले दोनों महानुभावों में से कैवने, जो कि सिर्फ वॉलेंटियर था और एक नॉन मिलिट्री मैन था, ने तेरह दिसंबर सन अठारह सौ अट्ठावन को एक समारोह में विक्टोरिया क्रॉस पाया। साथ ही बीस हजार रुपये नकद पुरस्कार भी पाया। कैवने की बेटी मिसेस लॉन्ग का सन उन्नीस सौ चौंतीस में इंग्लैंड में स्वर्गवास हुआ। उन्होंने अपनी आठ बरस की उम्र में लखनऊ का आंखों देखा हाल लिखा है। कैवने का अंगरक्षक कन्नौजी लाल, जो कभी दरियाबाद के डिप्टी कमिश्नर के कोर्ट में नाजिर था, इस काम को अंजाम देने के लिए तहसीलदार बना दिया गया। पुरस्कार वितरण समारोह में उसे पाँच हजार रुपया नकद दिया गया और आठ सौ सैंतीस रुपये सालाना आमदनी की एक जागीर भी दे दी गई। कन्नौजी लाल ने ही खुर्शीद जहां और बेगम खुर्द महल को दो घोड़ों की बग्घी में बिठाकर आलमबाग की कोठी में पहुंचाया था, क्योंकि शाह अवध के महल सरा का राज पहुंचाने वाली ये दोनों औरतें फिरंगियों से मिली हुई थीं। वाटरगेट के अनोखे नाम से बीसवीं सदी के अमेरिकन इतिहास में एक नया अध्याय और पतन की एक नई परिभाषा जोड़ दी है। मगर किसी को क्या मालूम कि पिछली सदी में ये नाम विश्व में पहली बार लखनऊ से संबंधित हुआ था और इसी नाम के साथ लखनऊ शहर का, या यूं कहा जाए कि अवध राज्य का पतन जुड़ गया था।